हलो 10th class students my name is सुर्वित इवारी welcome to step up academy आज का यह जो वीडियो है इसमें हम कवर करने वाले हैं light reflection and reflection चैप्टर के कुछ बहुत ही जादा important iam secure तो इस पूरे वीडियो को ध्यान से देखेगा हर एक mcqs को बहुत अच्छे से समझेगा वन मैं आपको हम स्टार्ट करें उससे पहले यह बता देना चाहती हूं कि इस चैप्टर का अगर आप complete detail वीडियो देखना चाहते हैं वाइन शॉर्ट वीडियो देखना चाहते ह है तो यह already हमारे step up academy के चैनल पर available है आज ही सब्सक्राइब करें step up academy और अब चलिए स्टार्ट करते हैं चाप्टर वन डाट इस लाइट reflection and reflection के am secure okay तो हम एक कोशन के साथ उसका थोड़ा सा solution या फिर उसके पीछे का concept क्या है यह भी समझते जाएंगे आप अगर मैं आपको chapter number 10 की बात करू light reflection and reflection की बात कहूं तो आपको इसमें क्या-क्या पढ़ना था तो सबसे पहले तो आपको जानना था है कि light क्या होती है light is a form of energy यह हम बहुत अच्छे से समझ चुके थे दैन इसके बार हमें पढ़ना था reflection क्या होता है ठीक है तो reflection में हमने देखा कि जब भी light energy जो है वो किसी surface पर जाकर कि किसी पॉलिश रफिस पर अगर जाती है तो बाउंस बैक होकर कि वापस आ जाती है तो इसे ही हम क्या कहते हैं इसी concept को हम कहते है reflection of light reflection of light हम यूज करते हैं mirrors के case में spherical mirror की बारे में देन हमने पढ़ा plane mirror के बारे में हमने बहुत अच्छे से study किया clear है तो plane mirror spherical mirror इन सभी को पढ़ने के बार हम पहुत जाते हैं सीधे reflection के concept पर इनसके बीच में हमने वहाँ पर देखे थे mirror formula mirror formula का use हमने देखा उसके related जितने भी numericals थे वह भी हमने किये थे ठीक है देन उसके बाद हम सीधे आ जाते हैं reflection पर reflection का क्या मतलब होता है तो light जब एक medium से दूसरे medium में travel करती है तो उसकी speed slow हो जाती है इसी concept को ठीक है हम क्या कहते हैं reflection कहते हैं और यह हमने lens के case में समझा फिर हमने lens के बारे भी पढ़ा कि different type के lens क्या क्या होते हैं और उस से related numericals जैसे पहले हमने mirror formula पढ़ा था इसके बाद हम lens formula पढ़ते हैं and power of lens हमने निकाली थी तो भई यह सारे important points जो है यह फिर important topics जो है वह हम already cover कर चुके हैं अब बारी आती है mcqs की तो अगर मैं पहले question की बात करूँ तो पहला question यहां पर आपके सामने है कि one of the following does not apply to our concave mirror इन में आपको क्या दिया हुआ है चार options दिये हुए है और आपसे कहा है कि इन में सी एक चीज जो है वो concave mirror के लिए applicable नहीं है तो कौन सी वो ऐसी चीज है पहली बात focal length is negative second चीज आपको क्या बताई हुई है concave mirror के case में आप concave mirror कैसा होता है तो मैं आपको फिर से याद दिला दो कि यह जो mirror है जो कि cave के समान होता है cave मतलब गुफा जो गुफा के समान हो उसे हम क्या कहते है concave और जिसका उभरा हुआ जो bulge portion होता है वो इस तरह से painted या polished होता है इसे हम क्या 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 क्याते हैं ठीक है आप यह जो concave mirror है ठीक है इसकी focal length क्या कहलाएगी यह जो length है इसे हम क्या क्या है focal length यह कहते हैं क्या नहीं यह होती है radius ठीक है इसका जो midpoint होता है यह कहलाता है आपका focus और यह अगर आपकी radius of curvature है ठीक है यह क्या है आपकी radius of curvature ठीक है और यह क्या है यह है हमारी focal length ठीक है जो कि किसकी बराबर होती है focal length equals to half the radius of curvature radius of curvature की half होती है focal length ठीक है अब यहां से हमने इसके बात पढ़ा था किसका rule Cartesian rule अब Cartesian rule की अगर मैं बात करूं तो according to Cartesian rule ठीक है Cartesian rule के according जितनी भी चीजें किस side पर होती है आपके left side पर उन्हें हम क्या लेते हैं negative यहां पर positive जो upward direction की तरफ होंगे उसे positive लेना है और जो downward direction की तरफ लेंगे उसे negative लेना है तो इस तरह से यह आपकी focal length है क्योंकि वो किस direction में है focal length इस axis पर है और Cartesian rule के according इस axis पर सारी चीजों को हमें क्या लेना होता है नेगेटिव लेना होता है अभी Cartesian rule और कुछ नहीं है वही रूल जो कि आप normally अगर आप graph draw करते हैं और आप access draw करते हैं तो आपको चार access मिलती है ठीक है positive यह आप positive लेते हैं और यह दोनों access को आप negative लेते हैं तो जितनी भी चीज़ें इस access पर आती हैं उसे आपको positive लेना है और इस access पर आने वाली चीजों को नेगेटिव लेना है और इस पर आने वाली सारी ही चीजों को हमें positive लेना है अब बात आती है इन access का क्या यूज है तो जब आपका object जो है अगर वह सीधा रखा हुआ है कुछ इस direction में इरेक्ट है तो आप उसे क्या कहोगे positive लोगे और अगर यह inverted है कुछ इस तरह से है तो इसका मतलब आप उसे क्या लेंगे नेगेटिव लेंगे मतलब कि अगर arrow का direction अपवर्ड शो कर रहा है डाट मींस कि यह इस एक्सिस की बात हो रही है अगर downward है तो इस एक्सिस की बात की जा रही है तो इस rule के according जो भी direction आपकी ऐसी रहेंगे उसको आपको positive लेना है और इन directions को हमें negative लेना है ठीक है यह बात हमने इसलिए समझाए क्योंकि यह जो question है इसका नाता इसी डाइग्राम के साथ है अब पह बिल्कुल सही है ठीक है तो यह option हमारा correct हो जाएगा next आप से पूचा हुआ है image distance can be positive और negative ठीक है image distance can be positive और negative मतलब की जो भी object इसके सामने इस mirror के सामने रखा होगा जब उस mirror की उस object की image mirror पर बनेगी तो वह positive भी हो सकती है negative भी हो सकती है तो बिल्कुल हो सकती है हमने बहुत सारे cases पड़े हैं concave mirror के तो concave mirror के सारे ही maximum cases में क्या होता है कि जितनी भी image है वो किस तरफ बनती है left side बनती है अब अगर image यहां कहीं बन रही है तो obvious सी बात है उस image की distance को आपको क्या लेना पड़ेगा तो according to Cartesian rule image की distance को अगर वो यहां है तो आपको इसे negative लेना पड़ेग वहीं अगर image आपकी right side पर create होती है तो होता है कि जब object focus और pole के बीच में रहता है तब आपकी जो image है वो erect virtual और कैसी बनती है सीधी बनती और किस तरफ बनती है यह आपके right side पर बनती है तो मतलब जो image का distance है इस case में क्या हो जाएगा positive हो जाएगा तो जी हां image जो है उसका distance Imageerez का distance positive भी हो सकता है और negative हो सकता है इमिच distance is always positive आप और यहां पर गलत चीजई क्या लिखी होई है यह लिखी ना हमेशा positive कभी बीमेज का distance नहीं होगा वो positive हो सकता है और negative भी हो है maximum cases में कॉनके मिरर के अगर बात करें तो जितने भी image के distances है वो negative होंगे क्योंकि image ज्यादा तर cases में left side पर create होती है height image can be positive or negative height of the image जी हां जो image की height है वो positive भी ली जा सकती है और negative भी ली जा सकती है तो जब object जो है ठीके वो किस तरह से होगा अगर वो सीधा है कुछ इस तरह से है तो आप उसे positive लेंगे अगर वह inverted है ठीके ऐसा है तो आप उसे क्या लेंगे आप उस case में से negative लेंगे इस case में positive is case में negative तो दोनों ही cases उते हैं ज्यादा तर cases में क्या होता है Concave mirror में आपको inverted image मिलती है एक केसा ऐसा-जो-ई-क इससे सी में बात करें थी इसमें आपको इरेक्ट generally मिलती है मतलब कि कैसी होगी हाइट ऊव्ड़ इमेज के पॉजिक हो सकती है या फिर लेगे जनाए और हो सकती है तो हमारे हिसाब से इसका वासाइर होना चाहिए वह होना चाहिए इस always positive ऐसा concave mirror के case में नहीं होता है यह आपको याद रखना है चलिए अब बढ़ेंगे हमने अगले question की तरफ तो next question है हमारा a student has obtained an image of a distant object on a screen to determine the focal length f of the given lens his teacher after checking the image gave him another lens of focal length f and asked to focus the same object on the same screen the student found that to obtain the sharp image he has to move the lens away from the screen from this finding we may conclude that both the lenses given to the students were awake student था उसे उसकी teacher ने lens दिया सबसे पहले ठीक है और एक दूरी पर रखे हुए object का उसे उस object का image screen पर create करना था ठीक है अब distinct object है मतलब की lens से थोड़ी दूरी पर है ठीक है अब उसका image जब उसने screen पर create किया तो वह काफी sharp image थी ठीक है अब क्या हुआ कि madam ने उसका जो lens था वो चेंज कर दिया और उससे कहा कि सेम इमेज इस पर create करके बताओ तो अब जब उसने lens उस object के बीच में रखा और screen को screen के screen पर जब उसने object की image को देखा तो वह जो image है वो कैसी मिल रही थी थोड़ी नहीं थी तो फिर उसने क्या किया lens को थोड़ा सा दूर और shift किया तो क्या हुआ image जो image है वो शाप बढ़ने लेगी ठीक है तो यह पूरा case था तो आपको यह बताना है कि actual में वह lens कैसा था क्या दोनों ही lenses की focal length same थी या focal length अलग अलग थी तो किसकी focal length जादा थी ठीक है तो देखिए सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि screen पर अगर image मिल रही है तो इसका मतलब क्या है कि image real है क्योंकि screen पर कब तक image नहीं मिलती है जब तक कि image real ना हो और किस case मे हमें real image मिलती है तो concave mirror और convex lens इन दोनों ही cases में इन दोनों के ही cases में हमें real image मिलती है तो इसका मतलब A option और C option तो नहीं है that means B option और D option में से कुछ होगा ठीक है ना तो चलिए यह बात तो clear हो गए कि convex mirror convex lens है ठीक है अब अगर मैं बात करूँ sharp image की तो किसी भी उससे sharp image हमें कब मिलती है किसी भी lens से sharp image हमें तब मिलती है जब distinct object से जो भी महली जे की object रखा हुआ है ठीक है तो इस object से जाने वाली जो parallel light rays है ठीक है वो किस से होकर के गुजरेंगी वो after reflection focus से होकर के जाती है ठीक है focus पे जाकर कि अगर meet करेंगी तो ही क्या होगा कि यहां पर एक sharp image जो है वो create होकी हमें दिखाए देगी ठीक है तो इसका मतलब कि screen और focus के बीच की जो दूरी है वो कितनी होगी जितनी focal length के दू हुई है वो actual में कितनी है f1 ही है ठीक है कब आपको sharp image मिलेगी जब screen और lens के बीच की दूरी किसके बराबर हो focal length के बराबर हो ठीक है अब दूसरे case में क्या हुआ कि यहां से हम यह तो समझ गए कि हमें screen और lens के बीच का distance कितना लिखना है कितना लेना है focal length के बराबर ठीक है दिया तो लेकिन आप sharp image नहीं मिल रही है तो sharp image के लिए आपको क्या करना पड़ेगा screen और lens के बीच का जो distance है वो कितना रखना पड़ेगा focal length के बराबर तो इसका मतलब आपने screen से lens को दूर किया इसका मतलब क्या है कि इसकी second case में जो lens यूज किया है उसकी focal length पहले case के lens से जाधा होगी तो इसका सही option क्या होगा इसका सही option होगा option number b that is convex lens और इसमें आपकी focus length क्या होना चाहिए convex lens f1 is smaller than f2 या फिर हम कह सकते है f1 is sorry f2 is greater than f1 clear है चलिए अब इसके बाद हम देखेंगे अगला question तो अगला question कौन सा है आपका question number 3 अब देखें यहां पर if a spherical lens has a power of minus 0.25 adapter the focal length of this lens will be तो इसकी focal length क्या होगी अब हमें पता है कि अगर lens formula की बात की जाए lens की power की बात की जाए तो power of lens कितना होता है power अगर निकालने है तो p equals to होता है 1 upon f चीक है तो यह आपका formula है clear है अब अगर मुझे power दी हुई हो focal length निकालना है तो हम कैसे निकालेंगे f equals to 1 by p कर देंगे simple सा formula तो p की value कितनी दी हुई है आपको तो p की value दी हुई है 0.25 तो इस हिसाब से जब आप इसे solve करेंगे तो यह कितनी value आएगे आपके पास minus 4 अब यह किसमें लेंगे हम meter में ठीक है minus 4 meters ठीक है ना तो कितनी हो जाएगी इसकी value इसकी value होगी minus 4 meter बहुत आसान से सवाल था आगे चलेंगे next question की तरफ where should an object be placed in front of a convex lens to get a real image of the size of the object ठीक है अब हमारी पास एक convex lens है ठीक है और हमें उसकी real image लेनी है किसी object की हमें real image लेनी है तो और इसका size कैसा होना चाहिए the real image of the size of the object में जितना आपके object का size है वही size आपका image का होना चाहिए तो अब देखिए बहुत सारी cases होते हैं यह हमें बहुत अच्छे तरीके से पता है convex lens के cases में भी ठीक है अब वो प्लेस पर ठीक है आपको real image मिलती है तो देखिए मैंने आपको तोरीका समधाया हुआ है आप कहां से start करें आप infinity से start करें infinity से से आएंगे तो आपको कैसी image मिलेगी थोड़ी सी आपको और अगर आप अप्टिकल सेंटर और ऐसके बीच में तो फिर आपको हाई लिए लिए इसकेस में मिलती है तो भाई इस केस में हमें कहां पर ऑबजेक को रखना चाहिए तो एट टॉइस तो फोकल लेंद्द थिकेडाट मेन्स कि अगर हम बी पोजिशन पर रखते हैं ऑब ज मुझे कैसे मिलेगी वह इमेज मुझे जितने ही साइस की यहां पर है उतने ही साइस की मेज यहां पर मुझे दिखाई देगी ठीक है तो चलिए इसके बात आगे बढ़ेंगे हमारे next question की तरफ अब next question है if the focal length of a spherical mirror is 12.5 cm ठीक है its radius of curvature will be अगर focal length अगर spherical mirror की बात करें अब किसी भी spherical mirror की बात की जा सकती है चाहे वो concave mirror हो ठीक है चाहे वो convex mirror हो ठीक है चाहे concave हो चाहे convex mirror हो दोनों की ही अगर मैं बात करूँ focal length की तो focal length क्या होती है यह हो गया आपका optical center ठीक है sorry यह हो गया pole pole कहते है है इस केस में ठीक है यहाँ पर है आपका सेंटर ठीक है और बीच में उसके सेंटर और पोल के बीच में कौन सा पॉइंट होता है फोकस होता है इस केस में भी देख लीजे यह गया आपका पूल यह गया एफ और यह होता है c clear है आप इस distance को आप क्या बोलते है radius of curvature क्यों कि इनको हमने किसी sphere से काた किया हुआ है that means कि इसका center होगा तो यह रहा वो center center है तो radius होगी तो यह रही वो radius ठीक है अब ढौने आपको च्या दिया हुआ है the focal length of spherical mirror is 12.5 cm ठीक है किसी भी spherical mirror की बात कर सकते हैं तो focal length क्या होती है focus से pole के बीच की दूरी या फिर radius of curvature का half उगर कर दिया जाए तो जो point मिलेगा उस point की pole से जो दूरी होती है जो distance होता है उसे हम focal length कहते हैं तो इस case में जो focal length है आपका वो क्या होगी यह होगी आपकी focal length और यह कितनी दी होई आपको यह दी हुई है 12.5 cm तो 12.5 cm अगर focal length है यहां पर भी हम mention कर देते हैं कि अगर 12.5 cm focal length है तो फिर ROC that means radius of curvature कितना होगा तो just double आपको करना होगा तो आप क्या कर दिजे 12.5 into 2 आप करेंगे तो आपको कितना मिलेगा आपको मिलेगा इसका just double करेंगे तो 12 25 cm अब यहां पर कुछ तो गरवर है अना ए और डी option बिलकुल सेम दिये हुए है ठीक है तो हम इसको solve करके देख लेते हैं ठीक है ना तो यह हो जाएगा ठीक है तो 25 अब देखें दोनों केसे में यहां पर तोड़ा सा option में थोड़ी गरबड़ी हो गई है लेकिन इसका option क्या होगा 25 cm होगा हो सकता है यहां पर 35 लिखा हो हम यह कंसलर कर लेते हैं तो चले इसका सही option क्या है आपका 25 cm में sih 100 2,5 meter ठीक है सो नेक्स में स्को में स्ब्सेकेशन से रेलेपेशिए थैस भाय। तो ब्यूपईज्यम के जो वेल्यू ए ना उसकी लिमिट क्या है कि अगर माइनिफिकेशन की वेलियू आ रही है 1 उ कहा कि तो इसका मतलब object का size is equals to image का size, ठीक है, object size equals to क्या हो जाएगा, image size, अगर magnification की value है 1, अगर magnification की value जो है, वो 1 से छोटी है, तो इसका मतलब object की जो image है, that means की जो object का size है, उससे छोटी image आपकी बने की, ठीक है, अगर M 1 से क्या है, sorry, 1 से छोटा है, ठीक है, अगर M की value क्या है, वो 1 से छोटी है, तो इस case में, अगर M बढ़ा है, इसका मतलब size of image is large compared to object size, clear है, तो यह तीन केसे सोते हैं, अब यहां पर magnification जो है, plane mirror कैसा produce करता है, तो plane mirror में क्या property होती है, कि आपको हमेशा virtual erect and same size of the object की image मिलती है, मतलब की जो image बनती है, वो बिलकुल same size के होती है, जितना size object का है, उतना ही size image का होता है, दोनों के बीच में distance भी जो है, वो बिलकुल same रहता है, अगर आप 2 meter plane mirror से बाहर खड़े हैं, तो mirror के अंदर भी 2 meter बाद ही आपकी जो image है, वो create होगी, और कैसी size की होगी, जितना size में आप उस mirror में fit हो पा रहे हैं, ठीक है, तो इस case में आपका जो magnification है, वो क्या होना चाहिए, less than 1, greater than 1, 0 या equal to 1, तो इसके हिसाब से object का size और image का size कब होता है, बराबर, जब M की value 1 हो, मतलब magnification is equals to 1, that means कि हमारा option क्या होना चाहिए, तो हमारा जो option है, वो होना चाहिए, option number D, that is equal to 1, clear है, तो यहाँ पर हमारा answer आचुका है, equal to 1, बिलकुल सही है, आगे चलिंगे next question की तरफ, तो next question में आप से पूछा हुआ है, the image formed by a concave mirror is real, inverted and highly diminished, कौन सा mirror है, concave mirror है, इस case में real, inverted and highly diminished, मतलब की बहुत छोटी image बन रही है object की, तो object must be at, between pole and focus, at focus, at the center of curvature, या फिर infinity, कहां पर object होना चाहिए, ठीक है, तो भई देखो, बहुत simple सा एक पंडा है, जो कि मैंने अपने पिछले काफी सारे वीडियो में, जिसमें मैंने concave mirror की बारी में आपको concept समझाया, उसमें समझाया भी हुआ है, आप बिल्कुल उसको जाकर के देखे, सबसे पहले तो सारी point mark कर लीजे, ठीक है, यहो गया आपका pole, focus, center, ठीक है, इसके बाद, कौन सी distance होती है, infinity, ठीक है न, तो अब, आपको यह सारी, आपकी सारी position क्या कर दिया है, यहाँ पर mark कर दी है, ठीक है, अभी हो जाएगा, at infinity, ठीक है, यहाँ पर एक और position mark कर दीजे, between infinity and C, यह हो जाएगी आपकी, at C, यह हो जाएगी between C and F, ठीक है, at F, और between c and p ठीक है यह आपके object की different different positions है अब यहां से marking कर दीजे 1 2 3 4 5 ठीक है जहाँ पर अपने 5 लिखा उसके नीचे क्या लिख दीजे 1-4 के नीचे 2-3-4-5- ठीक है अब देखे कि जब object आपका center पर होता है यहां पर रखा होता है तब उसकी image कैसी बनती है तो जब object यहां पर हो तो same size का होगा ठीक है और कैसी होगी real inverted ठीक है real or inverted और ज्यादा पास में जाएंगे तो क्या होगा और ज़्यादा पास में चली जाओं मतलब कि मैं अगर C और F के बीच में चले जाओं इस मेरर के पास में तो कैसी image मिलेगी तो भई देखो Concave के case में याद रखो कि जितना दूर जाएंगे उतनी छोटे image बनती है और जितना पास जाओगे उतनी large image बनती है ठीक है ओके यह बात आपको याद रखनी है ठीक है ना तो अब यह देखें कि अगर यहाँ पर बोला गया है कि highly diminished image है तो आपका जो object है वो कहा रखा होगा highly diminished कहां पर होगा सबसे दूर वाली position पर that means की infinity पर अगर infinity पर object रखा हुआ है तो वो कैसी image देगा real, inverted and highly diminished ठीक है कैसी image बनेगी real, inverted और बिल्कुल छोटी सी image यहाँ पर बनेगी तो इसका answer क्या होना चाहिए तो इसका answer जो है वो क्या हो जाएगा option number d that is at infinity तो अगर infinity पर object रखा हुआ है तो इस case में concave mirror कैसी image create करेगा real, inverted and highly diminished image create करेगा clear हुआ चलिए अब आगे चलेंगे और next question की तरफ बढ़ेंगे तो next question है क्या, the real image formed by a concave mirror is smaller than the object if the object is real image formed by concave mirror अब भही देखें again concave mirror का ही question है तो concave mirror जब image बना रहा है तो वो object से छोटी है तो object कहा रखा होना चाहिए between center of curvature and focus at distance greater than the radius of curvature at a distance equal to radius of curvature at a distance equal to focal length अब देखें again मुझे वही diagram draw करना पड़ेगा ठीक है आप चाहें तो उसको fast forward भी कर सकते हैं जब तक मैं diagram draw कर रही हूँ तो यहाँ पर हम जल्दी जल्दी फटा फट से सारे ही points create कर देते हैं यह हो जाएगा pole यह हो जाएगा आपका F ठीक है यह C ओके और यह point है आपका infinity तो यह हो जाएगा one dash sorry one at infinity one ठीक है एक position हो जाएगी यह between C and infinity ठीक है जिसको मैं 2 नाम दे देती हूँ एक हो जाएगा three at C एक हो जाएगा C और F की बीच में एक हो जाएगा F पर और एक हो जाएगा इसके बीच में तो भही मुझे कैसी image मिल रही है smaller than object if the object is between center of curvature and focus center of curvature कहां है यह रहा ठीक है तो center of curvature यह है और focus यह है and large image मिलती है लेकिन इसमें small मिल रही है at a distance greater than radius of curvature अब अगर radius of curvature है यह तो इस distance से जादा अगर कहीं पर भी object आपने रखा हुआ है ठीक है चाहे आपने यहां रखा हो चाहे यहां चाहे यहां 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 इंफिनिटी पर कहीं पर भी रखा हो तो इस सारी ही cases में क्या होगा कि अगर center of curvature से जादा के distance पर आपने object को रखा है तो आपको कैसी image मिलती है आपको जो image है वो कैसी मिलते है कौन के mirror आपको small image प्रवाइड करता है तो जी हां यह सही है लेकिन आगे की questions को देख लेता है at a distance equal to radius of curvature तो अब radius of curvature यह रहा तो अगर यहां पर में object को place कर दूंग इस case में third option वाले में यहां पर रख दूंगे यह second option है और यह आपका first option है तो third option में तो मुझे same image मिलेगी तो third भी cancel, first भी cancel, third भी cancel, अभी two जीत रहा है, fourth रेक लेते हैं, at a distance equal to focal length तो यह तो बिल्कुल भी नहीं, focal length के case में तो हमें कैसी image मिलेगी, virtual image मिलेगी और erect image मिलेगी और वो बहुत ज्यादा highly and large होगी और आपको यह इस तरफ कहीं पर मिलेगी, तो यह option number जो D है आपका, यह A है, यह B है और यह C है, ठीक है, यह option number B यहाँ पर, ठीक है, C यहाँ पर, यह A और यह D, तो क्या option सही होना चाहिए, D option सही होना चाहिए, क्योंकि अगर object D option पर रखा हुआ है, तभी आपको कैसे image मिलेगी, small image मिलेगी, तो इसको option क्या होगा, इसको option होगा, option number B, that is at a distance greater than the radius of curvature, clear है, आगे बढ़ेंगे, next question की तरफ, the refractive index, index है यह, ठीक है, और 4 medium A, B, C, D, R, 1.44, 1.5, 2, 1.65 and 1.36 respectively, आपकुछ भी material हो सकता है, उनका आपको refractive index दिया ठीक है, refractive index का मतलब क्या होता है, इसका मतलब इससे हमें वो ratio मिलता है कि कितना अपनी normal speed से, कितना speed of light जो है, वो कम होई है, या फिर आप यह कह सकते हो कि कितना वो normal की तरफ bend होई है, ठीक है ना, कितने extent पर bend होई है, उससे आप refractive index से calculate कर सकते हो, तो जिसका जतना जादा refractive index होता है, उतना जादा जो light ray है, वो bend हो जाती है, रेयर से जब denser medium में आती है, तो इसका मतलब क्या कि कितना denser है medium, clear है ना, तो when light traveling in air is incident in these medium at equal angles, the angle of refraction will be minimum, ठीक है, तो आपको यह बताना है, कि जब air से light जो है, वो इन में से किसी भी medium में जब enter करती है, इसमें से किसी भी material में जब enter करती है, तो उस case में सबसे कम refraction, ठीक है, angle of refraction, सबसे कम किस में होगा, angle of refraction का कम होने का मतलब क्या होता है, कि कितना कम वो अपने पार्ट से deviate होई है, ठीक है, कितना कम deviate होई है, जैसे यहां से आ रहे ही थी, तो हर कासा अगर deviate होई है, या जादा हुई ह है, या और जादा हुई है, कौन से case में होना चाहिए, ठीक है, तो यह आपको बताना है, तो जितना जादा यह refractive index की value होती है, उतना ही जादा यह जो आपकी bending of light है, वो बढ़ जाती है, तो सबसे कम किस में bend होगी, जिसका सबसे कम refractive index होगा, तो किसका सबसे कम है, 1.36 का, ठीक है, तो यह किसका है, यह A है, यह B है, यह C है और यह D है, तो सबसे कम refractive index क्योंकि D का है, इसलिए angle of reflection सबसे कम किसके case में होगा, तो इसका answer जो हो जाएगा, in medium यहाँ पर आपको दिया हुआ है C, ठीक है, अब आप सोचेंगे कि कैसे भी सबसे कम bend हो रही है, क्योंकि अब देखिए, सबसे कम bend होने का क्या मतलब है, कि angle अगर ही बनाएगी, तो सबसे जादा angle बनाएगी, और सबसे जादा इस तरह सजाएगी, तो किसका angle सबसे छोटा होगा, उसका angle सबसे जादा छोटा होगा, जिसका refractive index जादा है, तो कि refractive index जादा है, इसका मतलब वो क्य होगी जादर इस तरह से बैंड होगी तो इसलिए इसका ऑप्शिन क्या हो जाएगा इसका ऑप्शन होगा मीडियम सी क्लियर है चलिए अब नेक्स कोश्चिन प्लेइन मिरर का है तो इमेज फॉर्मड बाया प्लेइन मिरर इस वर्च्वल अब आपका जो प्लेइन मिरर में जितनी भी इमेज क्रियेट होती है क्या आप उसे स्क्रीन पर आप्टेंड कर सकते हैं जी नहीं इसका मतलब कि वो जो इमेज क्रियेट होती है वो वर्च्वल इमेज होती है क्लियर है दूसरी चीज आप उसमें कैसे दिखाई देते हैं सीड़े दिखाई देते हैं या उल्टे तो हम सीड़े दिखाई देते हैं इसका मतलब इरेक्ट इमेज होती है दूसरी चीज क्या आप छोटे बड़े ऐसे को तो आप खुद को एक जैसा साइज का पाते हैं इसका मतलब सेम साइज आपके image create होती है तो इसलिए है यहाँ पर जो सही option है वो यह है virtual और behind the mirror mirror के पीछे image create होती है तो virtual behind the mirror and the same size as the object that is option number B clear हुआ आगे पुड़ेंगे next question के दरफ so next question is by using convex lens a student obtain a sharp image of his classroom window grill on a screen ठीक है अब उसके classroom में grill लगी हुई थी window में तो उसकी बहुत अच्छी sharp image उसे मिल रही थी जब उसने convex lens का use किया अब lens को उसने सामने रखा होगा और उसे कैसी image मिल रही थी screen पर ठीक है यह उसकी window थी जिसमें ग्रिल लगी हुई थी ठीक है यहाँ पर उसने convex lens रखा और इस screen पर उसको कैसी image create के हो रही है बिलकुर sharp image बन रही है ठीक है तो इन विच डारिक्शन शुड़ ही मूव तो लेंस तो focus a distant tree instead of the grill अब ग्रिल से दिखाए देने वाला गर उसको पेड जो कहीं दूर लगा होगा गर वो उसे बनाना है तो उसे क्या करना पड़ेगा तो भई देखो कि जितना जादा आप क्या करेंगे object से दूर जाएंगे स्क्रीन के पास जाते जाएंगे उतना जादा हम पीछे की चीजों को आगे बना पाएंगे in case of convex lens तो भई इस case में क्या होना चाहिए lens को हमें screen के पास लाना चाहिए या दूर लाना चाहिए so towards the screen away from the screen very far away from the screen या फिर behind the screen तो भई जैसा मैंने आप से कहा कि towards the screen screen के पास आपको lens को जादा करना पड़ेगा क्योंकि उस case में आपका क्या create हो जाएगा object और इसके बीच में distance create होगा और जितनी दूरी का अगर आपको चाहिए that means कि उसने बड़े सी चीज को आपको छोटे से screen पर चाहिए है तो आपको क्या करना होगा उसे shift करना होगा उसे दूर ले करके आना होगा तो यहाँ पर हमारा option होगा option number A now let's move on to our next question that is magnification produced by a concave lens is always concave lens की बात की जा रही है तो magnification कैसा देता है यह more than one equal to one less than one more than one or less than one देखें concave lens की अगर मैं बात करूँ तो एक ऐसा lens है जो हर cases में आपको diminished point size image ही देता है that means कि इसका magnification जो है वो कैसा होगा 1 से कम होगा तो इसले इसका option क्या होगा less than one that is option number C clear हो गया चलिए तो यहां से हम समझ गये इसके बारे में अब आगे आएंगे और next question को देखेंगे the angle of incidence of a light passing through the center of curvature of a concave mirror is ठीक है अब हमारे पास एक concave mirror है ठीक है यह रहा हमारा concave mirror clear है नहीं एक काम करते है mirror को किसी और color से draw करते है ताकि आपको और clear से दिख जाए ठीक है so this is our concave mirror okay so the angle of incidence for a light passing through the center of curvature of a concave mirror is ठीक है अब वो light ठीक है जो कि क्या कर रही है इस mirror के center of curvature से हो करके जा रही है अब यह मिरर है और यह रहा इसका center of curvature see ठीक है अब एक light ray आ रही है वो इससे हो करके इस तरह से जा रही है ठीक है तो क्या होगा इस केस में क्या एंगल यह बनाएगी so the angle of incidence for the light passing through the center of curvature of a concave mirror is तो इसका angle of incidence है यह क्या होगा 45 degree 90 degree 0 degree या फिर 180 degree आप अगर मैं इस पे normal draw करूं ठीक है इस पर तो mirror की अगर हम बात करें तो इस mirror के case में यह 90 degree से क्या हो रही है incident हो रही है मदब 90 degree बना रही है that means कि यह इस पर अगर मैं normal draw करूंगी ठीक है इस तरह से तो यह normal draw कर दिया ठीक है यह 90 degree बना रही है यहां से तो normal क्या हुआ आपका यह ठीक है तो यह क्या कर रही है कितने angle के साथ आ रही है according to normal क्योंकि बिलकुर normal के साथ क्या हो रही है यह club कर रही है इसका मतलब कि कितना angle बना रही है यह 0 degree so the angle of incidence for a light passing through the center of curvature of a concave mirror is कितना angle होगा यह तो यह जो angle की बात कर रहे हैं तो यह angle कितना हो जाएगा आपका यह angle जो है जिससे incident हो रही है इस पर यह हो जाएगा आपका 0 degree ठीक है तो 0 degree के साथ यह incident हो रही है a converging lens is used to produce an image of an object on a screen अब एक converging lens है जो कि किसी object की image को screen पर obtain करने वाला है ठीक है मतलब कि image कैसी होनी चाहिए real होनी चाहिए so what change is needed for the image to be formed nearer to the lens ठीक है अब अगर मुझे ऐसा क्या हम change करें ठीक है what change is needed for the image to be formed nearer to the lens मतलब कि lens के पास में image create हो जाए उसके लिए हम ही क्या करना पड़ेगा increase the focal length of the lens insert a diverging lens between the lens on the screen increase the distance of the object from the lens ठीक है क्या हम distance को बढ़ा दे अब्जेक और अब्जेक और लेंस के बीच में या move the object closer to the lens ठीक है अब देखिए converging lens की बात कर रहे हैं मतलब एक ऐसा lens जो की सारी light rays को एक point पर लेकर के आता है तो यह किस lens की बात कर रहे हैं यह convex lens की बात कर रहे हैं ठीक है तो अब अगर मुझे near to the lens image को बनाना है image lens के पास में लेकर के आने पड़ेगी तो मुझे क्या करना पड़ेगा object और इसके बीच का जो distance है इसे increase करना पड़ेगा तब जाकर के यह जो हमारा limit है वो इम लेंस के पास में जाकर के कहीं create होता है clear हुआ तो चलिए इसका option क्या हो जाएगा increase the distance of the object from the lens lens से दूरी बढ़ा दीजे आपको lens के पास में image जो है वो मिलना शुरू हो जाएगी क्योंकि जितनी दूरी पर object होता है उतना यह कैसी image create करता है dimnist image point size image जैसे जैसे आपास लेकर के आती हो तो image कैसी होती जाती है enlarged होती जाती है okay so now the next question is which mirror is used to be used to obtain the parallel beam of light from a small bulb अगर किसी mirror की बात करें तो वो एक bulb से parallel beam of light कौन निकाल पाएगा concave mirror convex mirror plane mirror अब देखे कि यहां पर बात हो रही है किसकी एक ऐसे मिजर की जो की parallel beam of light produce कर सके तो यह parallel beam of light कौन प्रड्यूस करेगा तो भी आपका concave mirror जो है यह parallel beam of light जो है यह प्रड्यूस करते हैं ठीक है क्योंकि हम इसके सारे loss पढ़ चुके हैं कि अगर parallel light rays आ रही है तो फोकस पे जाके मिलेगी फोकस से आ रही है तो वो सब parallel हो जाती है ठीक है तो अगर बल्ब की बात करें तो बल्ब के केस में parallel beam of light आपको किस से मिलेगी कौन के mirror से मिलेगी अब है a convex lens a convex lens है जिसकी focal length 8 cm forms a real image of the same size as the object अब भई यह क्या कर रहा है कि जितना object का size है उसी size की image create करके दी रहा है और focal length है 8 cm so the distance between object and its image will be taken up they go put up it says good rocker later है यह हमारा convex lens अब same size कब मिलता है जब object कहां पर रखा हुआ हो C पर रखा हो या फिर आप इसको 2F भी बोल सकते हो ठीक है अब यहां पर उन्होंने आपसे क्या कहा है कि आपको same size of the image मिलना है कैसी में आपको मिलेगी आपको यहां पर कहीं पर image मिलेगी और same size की मिलेगी सी पर ही मिलेगी ठीक है ना अब आपसे क्या बोल रहे हैं कि the distance between the object and its image विल भी तो उन दोनों के बीच का आपको distance निकाल करके बताना है ठीक है ना अब focal length कितनी है यहां से यहां तक की जो length वो कितनी है 8 cm है ठीक है तो यह कितनी हो जाएगी तो यहां तक की अगर distance निकालोंगी तो 16 cm ठीक है तो मतलब यहां से 16 cm की दूर object रखा हुआ है तो similarly 16 cm यहां पर क्या create हो रही होगी उसकी image तो 16 प्लस 16 इन दोनों के बीच में distance कितना हो गया 32 cm तो फिर दा distance between object and its images 32 cm यहां पर सी पर होती है रियल होती है इन वोती है लेकिन size कैसा है same है और distance भी कैसा है जितना दूरी यहां उतनी दूरी यहां that means 16 cm तो total कितना हो गया और दोनों के बीच में distance object और image के बीच में 32 cm इसका distance हो गया चलिए अब आगे बढ़ाएंगे कारी को और next question भी पहुच जाएंगे in an experiment to trace the path of a ray of light through the triangular glass prism अब एक triangular glass prism रखा हुआ है a student would observe that the emergent ray in an experiment to trace the path of the ray of light अब भी ray of light कहीं से इसमें जा रही थी अब बच्चों को क्या करना था क्या trace करना है a student would observe that the emergent ray मतलब emergent ray क्या है is parallel to the incident ray it is along the same direction as incident ray gets deviated and bends towards the thinner part of the prism gets deviated and bends towards the thicker part of the prism अब भी prism की अगर बात करोगे तो क्या होगा कि जो आपका path है light का ठीक है पहली चीज तो उसमें जाकर क्या होगा अगर यहां गई तो path change होगा और वापस से क्या हो जाएगा उसका path change हो जाएगा तो इसका option क्या हो जाएगा gets deviated and bends towards the thicker part of the prism क्योंकि सबसे जादा टाइम उसको कहां से निकलने में लगेगा एक prism है जिसमें अलग-अलग thickness की साइड लगी हुए थी ठीक है अब एक ठीकर पार्ट है तो जब उसमें से वह निकलेगी गुजरेगी तो सबस्यादा बैंड किस साइट से होगी जहां पर सबस्यादा उसका ठीक पार्ट होगा ठीक है तो किस तरफ से आपको बैंड होती हुए दिखाए देगी जहां पर उसका सबसे जादा ठीकर पार्ट है ठीक है जहां पर भी इसका मोटा पोर्शन होगा वहां पर यह बैंड होती हुए हमें नजर आएगी नाव नेक्स कोश्चन इस इन और तो अप्टेन मागनिफिकेशन ओफ माइनस 0.75 अब मुझे माइनस 0.75 चाहिए मतलब क्या चाहिए कि मिर जो है वो जितनी डिमनेज्ट हो इतनी अच्छी है तो विद अ रॉप कॉंजेंच और कौनसा लेंच से कॉनपेक्स लेंच इसकी पोकल लेंठ है 8 संतिमेट्र heck शुद भी प्लेज़ अबकल लेंथ काण Дав maximal लेंसकी रिये तो इसका मतलब ग्याइद इसकी वैल्यू कितनी है टो एक की वैल्यू वैल्यू जाएगी यहापन नोट डाउन क और इंफिनिटी पर कितनी कैसी मिलती है आपको बहुत जाधा छोटी इमेज मिलती है यहां पर भी आपको छोटी इमेज मिलती है बिट्वीन सी और इंफिनिटी के बीच में ठीक है यह पॉइंट क्या है बिट्वीन सी एंड इंफिनिटी ठीक है अब आप जे को कहा प्लेस क करें कि हमें मैंगनिफिकेशन माइनस दिरो पॉइंट सेवन मिले एक लेस देन एट सेंटीमेटर तो भई आठ सेंटीमेटर से कम की दूरी पर रहोगी तो क्या होगा और ज्यादा लाज्ड मेंज आपको मिलेगी तो यह नहीं हो सकता बिट्वीन एट सेंटीमेटर एंट और 1T 16 cm अब दीयों 8 16 cm बोर रहे हैं इसका मतलब क्या है कि सीब की बात कर रहे तो सबसेर नहीं हो सकता सी बोरे मतलब कि ब्यामपा कि बहुँंं सेंटीमेटर हैना मैं सारे उप्षिंट को यहां पर मेंशन कर देती हो और आप आप ज़रा सोच सोचिए कि कहा पर होना चाहिए less than 8 cm यह हो गया आपका a option ठीक है मतलब यहां पर कहीं पर ओके बिट्वीन 8 & C तो यह हो गया B option ठीक है beyond 16 cm मतलब कि यहां पर कहीं पर ठीक है और उसके बाद D है at 16 तो देखे एपर भी कैसी इमेज बनेगी and last बनेगी ठीक है बीपर भी and last बनेगी यहां पर आपकी सेम साइज इमेज बनेगी और C पर कैसी बनेगी आपकी कैसी चाहिए थी छोटी इमेज चाहिए थी कम होना चाहिए तो इसका मतलब beyond 16 cm हमारा सही option है ठीक है अगर 16 cm के पीछे कहीं पर आप रखते हो तो आपको इमेज कैसी बनती है छोटी इमेज बनेगी that means कि मागनिफिकेशन क्या हो गया माइनस में चला गया मतलब कि जितनी इमेज है उससे और छोटी मेज आपको क्रियेट होती हुई नजर आ रही है ओके चलिए अब नेक्स आगे चलेंगे और नेक्स कोशन को फटावट से देख लेंगे अब वेन अब्जेक्ट इस कैप्ट एट न एनी डिस्टेंस इन फ्रंट अफ दे कॉनकेव लेंज दा इमिज फॉर्म्ड इस ओल्वेज अब अगर हम कॉनकेव लेंज के सामने कोई अब्जेक्ट को रखते हैं तो हमेशा इमिज कैसी बनती है वर्चल इरेक्ट और मागनिफाइड वह किसकी बात कर र रहे हैं ठीक है इसलेंस के बात कर रहे हैं तो यह लेंज कैसी इमिज देता है बच्चों आपको याद होगा कि हमेशा ही डिम नेट मिज देता है वर्चल और एरेक्ट इमिज देता है तो यहांपर क्या दिया हूँ है बर्चोब इरेक्ट सेम साइज नहीं होता है तो इसका ऑप्षिन क्या होगा ऑप्षिन नमबर सी डाट इस वर्च्वल इरेक्ट एंड डिमनेश्ट लियर है चलिए आगे चलेंगे नेक्स कोश्चिन की तरफ अफुल लेंथ इमिज ऑफ डिस्टेंट टॉल बिल्डिंग एक बहुत लंबी तो ठीगा तो प्लेइन मिलर रही हो सब्थाहाना कॉनके मिल में क्या होता कॉनके मिलर के केश में आपूण्यग मेम एकस हैं एक हो हूगाि की आसपास की इमेज करेट करके देगा आपको हमेश्य डिमनेज इसलिए कॉन्विक्स मिरर जो है इसका यूज हम हमारे रियर वियू मिरर की तरह करते हैं जो कि हम कार में बाइक्स में मोटर साइकल में यूज करते हैं ताकि पीछे बड़ा सा एक बैग्राउंड जो चोटे सी मिरर में दे है तो वो सिर्फ कौन काम कर सकता है कॉन्विक्स मिरर काम सब कर सकता है क्योंकि हर केस में यह डिमनेश्ट और पॉइंट साइज इमेज करेक्ट करके देता है आप चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स कोस्टिन पे एक काफी दूरी पर एक कोई अब्जेक रखा हुआ था और उसको इसने स्क्रीन पर आप्टेन कर लिया to determine the focal length of the given concave mirror अगर ये जो distant object था ठीक है उसको screen पर मिल रहा था ठीक है तो उसकी focal length कैसे निकाले concave mirror की focal length कैसे निकाले and the focal length of the given concave mirror he needs to measure the distance between those focus के बीच का distance measure करना होगा ठीक है so mirror and object mirror and screen screen and object screen and object and also mirror and the screen अब देखे यहां पर थोड़ा सा question जो है मुझे यहां पर गरबर लग रहा है मुझे लगता है कि question को थोड़ा सा change होना चाहिए था कि जो determine the focal length of a concave mirror a student obtained the image of a wall distant object on a screen थोड़ा सा question मुझे गरबर लग रहा है तो अपना भी इसको skip करते हैं जो ठीक है next question की तरफ चलते हैं क्योंकि कुछिन में थोड़ी से कहीं पर गरबड़ी लगार मुझे नजर आ रही है ठीक है इसको एंड में देख लेंगे now next question is array of light traveling in air goes into water the angle of refraction will be अब देखो light जो है वो जब air में travel करती है तो इसकी speed 3 into 10 to the power 8 meter per second से थोड़ी ही कम रहती है क्योंकि 3 into 10 to the power 8 meter per second क्या है speed of the light तो speed of the light थोड़ी कम हो जाएगी जब air में ठीक है तो जब एयर से ये पानी के अंदर आती है तो angle of reflection क्या होगा पानी के अंदर आएगी तो भही क्या होता है कि उसका speed है वो कम हो जाएगी तो जब भी air क्या होता आपका rare medium और पानी क्या होता है denser medium तो जब यह कहां पर band होगी normal की तरफ जो है वो अपने band हो जाती है जाना उसको सीधा चाहिए था लेकिन कहां बैंड हो जाती है towards normal normal की तरफ बैंड हो जाती है ठीक है so the angle of reflection will be 90 degrees smaller than the angle of incident ठीक है equal to the angle of incidence or greater than तो इसका क्या मतलब होगा भई देखो यहां पर angle दूसरा है दूसरे तो मिल नहीं रहा है जिस यह चोटा एंगल है बड़ा एंगल कर वोता जब वो यहां कहीं जाती ठीक है लेकिन यहां पर आपको मिल रही है यहां पर लाइट आ रही है that means ki normal की तरफ आएगी तो मतलब का normal आपका यह 90-degree तो 90 दूसरा आती जा रहा है तो smaller than the angle of incidence ठीक है तो angle of incidence से छोटी angle of reflection की value आएगी a beam of parallel light ray is incident through the holes on one side of a box अभी यहां से beam of light आ रही थी ठीक है बहुत सारी beams of light आईएगी और इमर्च आउट तू दूट ओगल on its opposite side अब यह सब यहां पर जाकर के क्या हुई मिल गई ठीक है एक पॉइंट से निकल रही है ठीक है so the diagram अभी इसमें शो नहीं है लेकिन आपने ऐसा माल लेते हैं कि यहां से आ रही है और जाकर के एक पॉइंट पर मिल रही है so which of the falling could be inside the box a rectangular glass block a concave lens a convex lens और a glass prism अब भी देखें कि यहां पर बात आ जाती है converging lens की तो इन में से कौन सा lens जो है वो converging lens है तो भाई convex lens जो है वो converging है सारी light ray को आकर के पॉइंट पर मिलाएगा तब जाकर के हमें वो एक line में दिखाई देंगी तो इसलिए जब आपने उसे दूसरे साइट से देखा तो हमें कैसी दिखाई दे रही है एक ray of light उसमें से आती हुए सब मिलती हुए merge होती हुए light दिखाई दे रही है that means की उसके अंदर क्या होगा उसके अंदर convex lens होगा now the next question is which of the following can make a parallel beam of light from a bulb for falls on it a parallel beam of light कौन बना सकता है concave mirror as well as concave lens convex mirror as well as concave lens concave mirror as well as convex lens ya concave mirror as well as convex lens ठीक है तो यहां पर बिल्कुल similar ही मुझे लग रहे हैं ठीक है तो इसका सही option क्या होना चाहिए तो parallel beam of light आ रही है ठीक है और वह parallel beam of light कौन बना सकता है तो इसमें सब देखे पर पैलल beam of light जो सिर्फ और सिर्फ आपको आएंगी तो वो किस केस में आएंगी concave mirror as well as concave convex lens में क्योंकि parallel beam of light जाकर कि किस पर मिलेंगी focus पर क्योंकि इन दोनों ही cases में चाहें हम concave mirror की बात करें चाहें हम convex lens की बात करें दोनों ही cases में अगर parallel beam of light आती है तो वो सब एक point पर जाकर के merge होती है clear है now the next question the speed of the light is in air is 3 into 10 to the power 8 meter per second यह भी हमने देखा था अगर नहीं पता है आपको तो एक बार इसको भी रिवाइस कर लिजे और अब आ जाएंगे हम next question पर so which of the following can make a parallel beam of light when light from a point source is incident on it ठीक है अगर point source से कोई light आ रहे तो parallel beam of light कौन बना पाएगा concave as well as convex lens concave convex mirror as well as concave lens two plane mirror या फिर concave mirror as well as concave lens तो भई अभी हमने इसका option देखा था विल्कुल same option यहां पर भी दिया हुआ है वही बात है कि चाहे point से आए और parallel कर दे या parallel आए ठीक है और फिर point पर लेकर आ जाए तो यह दोनों ही कौन कर सकता है कौन के mirror और convex lens ठीक है आए नेक्स चलते हैं refractive index of water sulfuric acid glass and carbon disulfide are 1.33 1.43 1.53 and 1.63 respectively the light reverse slowest in अब refractive index का मतलब होता है कि जो जितना जादा dense है जो denser medium है उसका सबसे जादा refractive index होगा और जो जितना जादा dense होगा उतना जादा उसमें speed of the light क्या हो जाएगी कम हो जाएगी तो और जितनी speed of light कम होगी उतना जादा वो band होगा किसके towards होगा नॉर्मल के towards होगा तो यहाँ पर light सबसे जादा कहा किसमें सबसे जादा slow होगी तो बात की जाए तो जिसका सबसे जादा refractive index है that means carbon disulfide that means option number D हमारे लिए सही होगा clear है चलिए अब आगे बढ़ेंगे और नेक्स कोश्चन की तरफ बढ़ेंगे तो नेक्स कोश्चन है तो अगर मुझे टीथ को operation करना या तीथ में देखना है कि क्या problem है तो मुझे दिखाई देनी चाहिए तो वह किसमें दिखेगी वह दिखेगी जितना पास जाओ उतना जूम हमें कौन दिखाता है तो कौन के मिरर दिखाता है तो यहां पर option क्या होगा कौन के मिरर ओके तो भाई इसी के साथ अब हम निमारिकल के लिए फॉलो स्टेपअप अकाडमी क्योंकि स्टेपअप अकाडमी पर हमने आल्री ये सारे वीडियो बनाये हुए हैं तो व्लॉस्टेपअप अकाडमी और सारी चीजों को प्लेटिश्ट में जाकर के चेक कर लिजे और आज यही सबस्क्राइब करें लाइ वेबसाइट को विजट करना ना भूलें क्योंकि वहां आपको सैंपल पेपर्स के साथ साथ कुछ क्विज्स कुछ नोट्स भी एवलेबल है और वेबसाइट इस stepupacademy.ind.in इसी के साथ मैं कहते हूँ बाइ-बाइ और थैंक यू सो मच